Indicators free master course के आज आप आ चुके हो फोर्थ वीडियो में। अभी तक I am very sure आपने ऑलरेडी देख लिया होगा कि आरएसआई और सुपर ट्रेंड को किस तरीके से यूज करते हैं, बेसिक से लेके एडवांस तक आप सीख चुके हो। और आज आप सीखने वाले हो macd और आपको सिखाने वाले Pushkar. I am very sure आपका एक्साइटमेंट बहुत हाई है। लाइक कर दीजिएगा वीडियो को ताकि हमें भी पता चल जाए कि आपको कितना मजा इस सीरीज में आ रहा है। Let's go.
So again, uh, एक न्यू इंडिकेटर के ऊपर हम बात करने वाले हैं। कई सारे लोग ऑलरेडी macd को यूज़ करते होंगे क्योंकि काफ़ी पॉपुलर इंडिकेटर है ये। अच्छा, ये एक चीज़ है कि अगर आप नए हो तो ये मैं आपको बता दूं कि लोग macd को जनरली अकेला यूज़ नहीं करते। मतलब इसके साथ या तो उनकी कोई स्ट्रैटेजी होती है या इसके साथ उनका कोई और इंडिकेटर होता है। जैसे हमारी एक स्ट्रैटेजी है ब्रह्मा स्ट्रैटेजी, तो उसमें हम macd को सुपर ट्रेंड के साथ और वीवैप के साथ यूज़ करते हैं। तो macd बहुत पावरफुल इंडिकेटर है, बट मैं खुद भी, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि इसे मैं अकेला मतलब सोलो यूज़ नहीं करता हूँ, बट कई लोग सोलो भी यूज़ करते हैं। बट इसे हम समझते हैं कि ये है क्या चीज़। तो आप जब इंडिकेटर्स के सेक्शन पे जाते हो, आप सिंपली macd सर्च करते हो। macd की फुल फॉर्म होती है मूविंग एवरेज कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस। तो अब ये मूविंग एवरेज की कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस बता रहा, अब ये क्या चीज़ होती है। तो कन्वर्जेंस मतलब बेसिकली एक तरीके से पास आना, क्रॉस करना, और डाइवर्जेंस मतलब दूर जाना। तो अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि हमने macd प्लेस कर दिया, यहाँ पे macd ऑलरेडी आ गया। अब अगर हम इस macd को देखते हैं तो पहली बात तो यहाँ पे दो लाइनें हमें दिखती हैं। ये दो लाइनों के नाम है, एक को हम बोलते हैं macd की लाइन और एक होती है हमारी सिग्नल लाइन। तो कौन सी कौन से कलर से है ये आपको, आप जैसी सेटिंग में जाओगे आप इसके कलर भी चेंज कर सकते हो, आपको दिख भी जाएगा। तो जो हमारी macd की लाइन है वो सिंपली ब्लू कलर में, मैं इसे थोड़ा सा यहाँ पे ना डार्क करूंगा, अदरवाइज आपको देखने में थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है, तो मैंने इसे थोड़ा सा डार्क कर दिया है। और जो दूसरी हमारी है सिग्नल लाइन, सिग्नल लाइन को भी हम थोड़ा सा एक तो रेड कलर कर देते हैं और थोड़ा डार्क कर लेते हैं। अब हमने ये किया तो नीचे आपको ये क्लियरली दिखेगा। और जीरो लाइन का मतलब होता है बिल्कुल आपको जैसे ये बीच में एक लाइन है बट वो दिख नहीं रही, जिसके ऊपर और नीचे आपको हिस्टोग्राम दिख रहे हैं। ओके, सो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो macd क्या बताता है। macd अगेन एक इंडिकेटर है, प्राइस को ही फॉलो करता है, बट प्राइस के साथ साथ ये आपको थोड़ा सा ना विजुअली दिखाने की कोशिश करता है कि क्या मूवमेंट आ सकती है, एक्सपेक्टेड क्या है। तो जब भी ब्लू लाइन हमारी macd की लाइन, आपके, जो भी आप सॉफ्टवेयर यूज करते हैं उसमें हो सकता है ग्रीन कलर से हो, तो कलर्स चेंज हो सकते हैं, इसीलिए मैंने सेटिंग पे जाकर दिखाया कि आप उसे चेक कर लीजिएगा what ever the colour is. तो ये जो ब्लू लाइन जो है रेड लाइन को नीचे से इंटरसेक्ट करती है, तो एक बाइंग सिग्नल जनरेट होता है। अगेन सुपर ट्रेंड की तरह macd भी जो एक्यूरेसी देता है लगभग 50% की देता है। It is not always correct. तो आप सिंपली ये सोचे कि macd ने मतलब एक कंफर्मेशन दी और मैं जाके पैसा लगा दूं, तो आप पहले प्रॉपरली टेक्निकल एनालिसिस अगर आप कर रहे हैं तो प्राइस एक्शन को सीखिए, आप अलग-अलग स्ट्रैटेजीज को समझिए और उसके बाद अपनी एक स्ट्रैटेजी बना के काम कर सकते हैं जिसमें आप macd को यूज कर सकते हैं। ये नहीं है कि सिर्फ आप macd को आपने आज समझा और लग गए। तो बट MACD को समझना जरूरी क्योंकि आपको एक चीज बताने की कोशिश करेगा। तो जैसे आप देखते हो, अब आप कहोगे यार एक क्रॉसओवर तो यहाँ पर भी आया, क्रॉसओवर तो यहाँ पर भी आया, यहाँ पर ऊपर से नीचे आया, यहाँ से फिर नीचे से ऊपर आया, फिर नीचे आ गया, तो हम किस पर भरोसा करें? तो अभी पहले आप इस कंसेप्ट को समझिए, उसके बाद हम ये जो हिस्टोग्राम्स आ रहे हैं ना, इनका भी आपको सिग्निफिकेंस बताएंगे। तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो क्लियरली दिख रहा है कि ब्लू लाइन ने इंटरसेक्ट किया रेड लाइन को नीचे से, और ऊपर जैसे ही गया तो यहां से प्राइस भी अगर आप देखेंगे तो प्राइस भी लगातार ऊपर जा रहा है, ठीक है। अब यहां पे अगर आप देखेंगे तो एक सेलिंग सिग्नल है सिर्फ इसके हिसाब से कि अगर ऊपर से MACD की लाइन सिग्नल लाइन को क्रॉस ओवर करती है तो एक सेलिंग सिग्नल जनरेट होता है। बट अब आप यहाँ पर देखोगे, यहाँ पे तो सांप की तरह लपेट गए हैं। Now what is this? तो this is a sideways trend, ठीक है, ये साइडवेज है। ऑल्दो आप कहोगे इसमें प्राइस थोड़ा सा ऊपर गया है, बट ये MACD के हिसाब से जो इंडिकेटर है ये एक तरीके से साइडवेज है। बट अगर आप यहां पर देखोगे तो ये ऊपर से नीचे क्रॉसओवर कर रहा है और सीधे सीधे नीचे आ रहा है, बट प्राइस नीचे गया है, आप कहोगे उतना नीचे नहीं गया। तो अब इसके अंदर ना एक अंडरस्टैंडिंग होती है कि क्या अंडरस्टैंडिंग लेकर आनी चाहिए। पॉइंट नंबर वन क्या होता है कि जब भी ये क्रॉसओवर आता है तो जीरो लाइन की ना एक इंपॉर्टेंस होती है और जीरो लाइन के ऊपर लोग बात नहीं करते, कम बात करते हैं। तो अगर आपका ये वाला जो क्रॉसओवर है ये आपको जीरो लाइन के ऊपर मिल जाए तो ये ज्यादा अच्छा होता है, या जीरो लाइन के जस्ट आसपास मिल जाए। यहां पर अगर आप देखोगे वो जीरो लाइन के काफी नीचे था, आप कहोगे बट यहां पे तो बड़ा मोमेंटम आया है, बट अगर ये ऊपर होता है इसका मतलब क्या होता है कि प्राइस बहुत तेजी में है। अगर ये जीरो लाइन के ऊपर ही जाके इस तरीके का कुछ क्रॉसओवर देता है तो प्राइस के ऊपर जाने के चांसेस ज्यादा होते हैं। और यहाँ पर भी क्विक रैली देखी गई थी। हम डेली टाइम फ्रेम पर है तो आपको लग रहा होगा, बट अगर आप इसे देखेंगे तो ये ऑलमोस्ट 19,260 के प्राइस से लेकर यहाँ पर आपको दिख रहा है ये 20,200 तक चला गया। तो ये अगर जीरो ये आप MACD को कैप्चर कर लेते हैं तो आप डेफिनेटली अच्छे मूव्स कैप्चर कर सकते हैं। अगेन ये भी आपको एक MACD का क्रॉसओवर दिखा है, आपको दिख रहा है कि भाई इसके बाद प्राइस भी ऊपर गया है, बट जीरो लाइन के ऊपर अगर आया आ जाए तो हम पीछे पास में जाके देखते हैं कि ऐसा डेफिनेटली हमें मिलेगा, बट इसके कम मिलते हैं ऐसे ट्रेड्स, ज्यादातर आपको जीरो लाइन के नीचे मिलेंगे। अब जैसे कि यहां पर देखिए, यहां पर ये जीरो लाइन के ऊपर है। अब जैसे मैंने बोला कि ये और भी अच्छा है, प्राइस अगर आप देखेंगे यहां से ऊपर ही जा रहा था, ऑल्दो यहां पर जो क्रॉसओवर आया उसके बाद कुछ प्राइस नीचे खास गिरा नहीं है, बट जब हमें जीरो लाइन के ऊपर क्रॉसओवर मिलता है, ये अगेन एक ज्यादा पावरफुल साइन है कि प्राइस बहुत तेजी से ऊपर जा सकता है। तो अगर आप यहां पर देखेंगे ऑलमोस्ट 15,950 के आसपास से प्राइस लगातार बढ़ता चला गया 18,600 के आसपास तक। तो ये तो हमारी हो गई MACD की लाइन और सिग्नल लाइन की सिग्निफिकेंस। अब इसके साथ हमें दूसरी क्या चीज देखनी होती है, अब आ जाते हैं हम हिस्टोग्राम पे। तो हिस्टोग्राम की सिग्निफिकेंस क्या होती है, ये जो हिस्टोग्राम है इसमें आपको दो कलर्स दिख रहे हैं सीधा सीधा, एक आपको रेड कलर दिख रहा है, एक आपको यहाँ पर दिख रहा है ग्रीन कलर। तो हमें ना इसमें एक डाइवर्जेंस देखना होता है। अगर आप यहां पर देखेंगे तो ये जो रेड कलर आपको दिख रहा है यहाँ पर आपको थोड़ा सा दिख रहा होगा, ये धीरे धीरे करके ना इसकी जो ये लाइंस है ये कम हो रही है। तो अब आपके दिमाग में एक चीज आ रही होगी, भाई ये जो चीज है ये आपको अगर दिख रहा है कि ये जो हिस्टोग्राम है छोटा हो रहा है, अब आपको यहाँ पर लग रहा होगा कि बेसिकली ये हिस्टोग्राम की लाइंस कम क्यों हो रही है, यहाँ पे ये ग्रीन इतना बड़ा कैसे हो गया। तो बेसिकली क्या है कि ये जो आपको हिस्टोग्राम है ना, ये मेजर होता है डिस्टेंस का दोनों लाइन के बीच में। जैसे इन दोनों लाइन में गैप बढ़ गया तो यहाँ पे स्ट्रेंथ दिखाएगा यार कि MACD बहुत तेजी से ऊपर जा रहा है। बेसिकली ये प्राइस को ही फॉलो करता है, बट क्योंकि ये गैप अगर बड़ा आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम है, MACD बहुत तेजी से ऊपर जा रहा है और यहाँ पर आप देखेंगे MACD बहुत तेजी से ऊपर आ रहा है। तो ऐसे अपने क्रॉसओवर अगर आपने फाइंड आउट किया so you can capture some good moves, but accuracy again मैंने बोला कि आप 50% की ही मान के चलिएगा, ठीक है। ऊपर से नीचे गिरते हुए भी आपने देखा कि नीचे गया है। अब आ जाता है तीसरी चीज कि इसके डाइवर्जेंस से हमें क्या पता लगता है। अगर ये दोनों लाइन आपस में दूर जा रही हैं, ठीक है, तो ये जो हिस्टोग्राम है ये एक स्ट्रॉन्ग आपको, अ, मतलब एक सिग्नल देगा कि यहाँ से रेड से ये क्रॉसओवर हुई और यहाँ से प्राइस ऊपर जाने लगा। तो बेसिकली इसे इस तरीके से देखेंगे हम, यहाँ पर मैं क्लियरली दिखाता हूँ, इसे देखिए, ये रेड की स्ट्रेंथ बढ़ रही थी, मतलब रेड वाइड हो रहा था, बट फिर एकदम से इसकी स्ट्रेंथ कम होनी शुरू हुई और ये डाइवर्जेंस आपको क्रॉसओवर से पहले दिखेगा, क्रॉसओवर बाद में आया है, डाइवर्जेंस पहले देखने लग गया कि जो ये हिस्टोग्राम है इसकी स्ट्रेंथ कम हो रही है। तो ये डाइवर्जेंस पे भी कई लोग ट्रेड करते हैं कि भाई इस डाइवर्जेंस को हमने पहले क्रॉस कर लिया और ये हमारा एक डुअल कंफर्मेशन हो गया और इसके बाद प्राइस के ऊपर जाने के चांसेस ज्यादा है। अगेन मैं बोलूंगा चांसेस ज्यादा है। अब ये मत सोचिएगा जाइएगा जाएगा, बट यस जब भी कोई बड़ा मूव आएगा आपको डेफिनेटली आपको MACD के अंदर पहले से, जैसे यहां से अगर आप देखेंगे इस चार्ट को यहां पर देखें तो अब एक कैंडलस्टिक पैटर्न के ऊपर ट्रेडिंग अलग हो गई, उसके ऊपर कैंडलस्टिक पैटर्न के ऊपर मैंने सीरीज बनाई हुई है। तो अगर आप कैंडलस्टिक पैटर्न्स के ऊपर अब, अब मान लीजिए इसे आप ट्रेड करना चाहते हैं तो आप इसे भी ट्रेड कर सकते हैं, बट इसके ऊपर एक अलग सीरीज है, आई बटन पे आपको फ्री में जाके वो सीरीज आप देख सकते हैं। बट अगर मैं यहाँ पर बताऊं तो यहाँ से हमें एक डाइवर्जेंस देखने को मिला, जैसे हमें डाइवर्जेंस देखने को मिला उसके बाद हमें क्रॉसओवर भी मिल गया और उसके बाद हमें यहाँ पे दिख रहा है कि जो हिस्टोग्राम है वो एक पॉजिटिव आउटलुक दिखा रहा है। So you are in the trade till the time आपको दोबारा से या तो क्रॉसओवर या डाइवर्जेंस नहीं दिखता। अब यहाँ पर आपको डाइवर्जेंस पहले दिखना शुरू हो गया था, स्ट्रेंथ कम होनी शुरू हो गई थी और यहाँ पर जाके क्रॉसओवर आ गया। सो बेसिकली बड़े टाइम फ्रेम पर लोग MACD को इस तरीके से ट्रेड करते हैं। अब MACD को अगर आप सुपर ट्रेंड के साथ लगा देते हैं, जैसे कि हमने सुपर ट्रेंड इससे पहले वाली स्ट्रैटेजी में सीखा था, तो मैं अब दोनों के क्रॉसओवर पे अगर आप दोनों को यूज करते हैं, इनफैक्ट आप वीवैप को भी यूज कर लेते हैं, तो यहाँ पर आपकी बन जाती है ब्रह्मास्त्र स्ट्रैटेजी। तो ब्रह्मास्त्र की वीडियो एक अलग है, वो भी आप जाके देख सकते हो, आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा।
एक शॉर्ट में बता दो ना दोनों का, तो एटलीस्ट सुपर ट्रेंड और
मैं ब्रह्मास्त्र सिखा रहा हूँ, तो ब्रह्मास्त्र में अभी वीवैप डिस्कस नहीं करते क्योंकि वीवैप एक अलग इंडिकेटर है, तो उसको छोड़ देते हैं अभी।
उसको छोड़ देते हैं अभी, उसका वीडियो आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। अभी हम सुपर ट्रेंड और MACD को जोड़ के सीखना लिख लेते हैं।
राइट राइट तो राइट तो आ, सामने वाला इंसान जो भी ट्रेड कर रहा होगा उसने यहाँ पे डाइवर्जेंस से ही ट्रैक करना शुरू किया कि कुछ होने वाला है, डाइवर्जेंस के बाद उसने क्रॉसओवर का वेट किया, क्रॉसओवर कंफर्म हो गया। क्रॉसओवर होते ही सुपर ट्रेंड ने भी बोल दिया कि भाई यहाँ से आपको ट्रेंड चेंज मिल रहा है। अब ट्रेंड चेंज मिल रहा है, क्रॉसओवर मिल रहा है, डाइवर्जेंस मिल रहा है। अब आप यहाँ पर हाई ब्रेक होने का वेट करोगे, जिस कैंडल पे जाके सुपर ट्रेंड ब्रेक हुआ वो आपको जाके यहाँ पे कहीं मिलती है। अब आप यहाँ पर अगर एंट्री लेते हो तो आपको डेफिनेटली एक बड़ा मूव कैप्चर होता है। और ये सिर्फ ये नहीं कि डेली टाइम फ्रेम पर ही आप करोगे, आपको पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर भी इंट्राडे में भी ब्रह्मास्त्र स्ट्रैटेजी मिल जाएगी। कई बार दिखाता हूँ मैं आपको। सो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अगेन सामने वाले ने डाइवर्जेंस ट्रैक करना शुरू कर दिया होगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। इससे पहले वाले एग्जाम्पल में MACD का क्रॉसओवर पहले आ गया था, सुपर ट्रेंड बाद में चेंज हुआ था। यहाँ पर सुपर ट्रेंड पहले चेंज हो गया, बट हम एंट्री नहीं लेंगे। एज पर द स्ट्रैटेजी हमें दोनों का ही कंफर्मेशन चाहिए। तो दूसरा कंफर्मेशन आपको यहाँ पर जाके आता है, इस कैंडल में जाके आपको यहाँ पर क्रॉसओवर दिखता है। इस कैंडल के बाद आप एंट्री लेते हो एंड देन यू सी कि भाई एक अच्छा मूव मुझे मिला है और आपको यहाँ पर इसने बाहर भी निकाल दिया। अगेन अब ये एक नया ब्रह्मास्त्र है ऊपर से नीचे के लिए। बट अगर आप पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे काम कर रहे हैं तो ध्यान रखिएगा कि आपके स्टॉप लॉस फ्रीक्वेंट हो सकते हैं। हमने लास्ट वीडियो में उसकी बात करी थी। तो जितना बड़ा टाइम फ्रेम होता है उतना अच्छा होता है। अगर कोई भी बड़ा मूव आएगा तो आपको ब्रह्मास्त्र में वो कैप्चर हो जाएगा। ये मैं आपको दिखा सकता हूँ बस। अगर हमें कोई बड़ा मूव मार्केट में हम देखते हैं तो यहाँ पर भी अगेन एक एग्जाम्पल ही है कि दोनों का क्रॉसओवर, यहाँ पर आपको क्रॉसओवर साथ में मिल गया और सुपर ट्रेंड चेंज भी साथ में मिल गया। सो, ये सुपर ट्रेंड की लाइन आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की तरह तो चली रही है। सो, आप यहाँ पे एक सवाल आता है ब्रह्मास्त्र के लिए जनरली कि हमें बाहर कब निकलना होता है, तो आप अपनी हाफ क्वांटिटी बुक कर दो जब MACD का क्रॉसओवर आ जाता है। जैसे यहाँ पे आपको कंफर्म क्रॉसओवर मिल गया था, तो अब यहाँ पे हाफ क्वांटिटी आउट है, हाफ क्वांटिटी आपकी आउट होगी जब ट्रेंड चेंज होगा, जब ट्रेंड चेंज कंफर्म होगा। अब इसके अंदर एक और न्यू मतलब आप कह सकते हो, क्योंकि स्ट्रैटेजीज हमेशा सेम नहीं होती, तो आप सुपर ट्रेंड एक और लगा लीजिएगा टेन थ्री का। तो आप इसे कभी कभी क्या होगा कि कैंडल्स ना खिंचती चली जाती हैं, खासकर जब लोग वॉलेटाइल चीज़ों में ट्रेड करते हैं। एग्जाम्पल बैंक निफ्टी के लोगों के लिए वॉलेटाइल है, तो क्या होगा कि अगर एक कैंडल होगी और वो खींचती चली जाएगी तो आप कंफर्मेशन का वेट नहीं कर पाओगे। तो उसमें क्या कर सकते हो, मैं आपको दिखाता हूँ। एक मिनट के लिए MACD हटाते हैं। तो अगर मैं सिर्फ सुपर ट्रेंड ही ले लेता हूँ तो डिफॉल्ट सेटिंग में टेन थ्री आएगा, ये भी हम अप्लाई कर देते हैं। तो अब आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब आपको ये हो सकता है समझ नहीं आ रहा, बट जो ट्रेड करते हैं उन्हें समझ आएगा कि जो टेन थ्री है वो थोड़ा दूर होता है। यहाँ पर देखें तो ये ट्वेंटी टू है और ये टेन थ्री है, तो टेन थ्री थोड़ा सा वाइड रहेगा। अब पॉइंट यहाँ पर क्या है, अगर इसे समझना चाहो तो आप समझ लो, हो सकता है फर्स्ट टाइम अगर कोई देख रहा है तो उसे ना समझ आए। अब जैसे कि ये कैंडल है तो ये कैंडल खींचती चली गई। सो ये अगर कैंडल खींचती चली गई तो मुझे क्या इसके कंफर्मेशन का वेट करना, तब तक तो काफ़ी बड़ा लॉस हो जाएगा। तो हम क्या कर सकते हैं, जैसे हमने ये ट्वेंटी टू की लाइन दी और ये टेन थ्री की लाइन दी, अगर टेन थ्री को कोई भी कैंडल ब्रेक कर देती है तो फिर हम कंफर्मेशन का वेट नहीं करेंगे, वी आर आउट. मैं आपको यहाँ पे टेन थ्री हटा के दिखाता हूँ, आपको समझ आएगा। जैसे मैंने टेन थ्री हटाया वो लाइन गई, बट अगर मैं यहाँ पर टेन थ्री भी लगा देता तो इस कैंडल पे, क्योंकि जब ये बन रहा होगा कंफर्मेशन यहाँ पर आई है इसकी, तो इसने इसे तोड़ा और तोड़ने के बाद कंफर्म यहाँ पर किया, बट हम कंफर्मेशन तक का वेट नहीं कर सकते, हमें बड़ी कैंडल्स पर थोड़ा सा टेन थ्री के हिसाब से निकलना पड़ेगा। तो इंट्राडे के अंदर बिकॉज आपको पता है कि यार लॉस ज़्यादा हो सकते हैं, प्रॉफिट भी ज़्यादा हो सकते हैं, so you have to be more cautious. So finally हमने आज इस वीडियो के अंदर जो मेन कंसेप्ट समझने की कोशिश करी है that is MACD। MACD indicator एक पावरफुल इंडिकेटर है जिसे आप और अपने अदर इंडिकेटर्स और स्ट्रैटेजीज के अंदर इनकलकेट कर सकते हो। That is it.
अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा, अगर आपके कोई डाउट है तो उसे कमेंट करके पूछ लीजिएगा। ऑलरेडी आपने चार वीडियोस देख लिए इस कंप्लीट सीरीज में, ये सीरीज ऐसे ही आपके लिए चलती रहेगी अगर आपका प्यार भी हमें मिलता रहेगा और आपकी तरफ से रिस्पॉन्स भी मिलता रहेगा कि आपको इस सीरीज में मजा आ रहा है। अगर अभी तक आपके पास या फिर आपके किसी भी फैमिली मेंबर के पास कोई भी डीमैट अकाउंट नहीं है, डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आप हमसे या हमारी किसी भी टीम से कनेक्ट करना चाहते हैं उसकी सारी डिटेल्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Happy learning and we will see you very soon.